कृष्णा दर्शकों, मैं आचार्य पूजा आपका Vedic Astro Kendra में स्वागत करती हूँ। दैनिक राशि फलादेश में हम बारह राशि के बारे में बताएंगे आज का दिन आपका कैसे जाने वाला है। आज है 11 दिसंबर दो हज़ार बाईस, रविवार का दिन है और नक्षत्र पुनर्वसु, सवा चार तक तृतीया, उसके बाद चतुर्थी लगेगी। तो आइए देखते हैं बारह राशियों के लिए आज का दिन आपका कैसे जाने वाला है। तो मेष राशि की बात करें तो आज आप थोड़ी धार्मिक यात्रा पे जा सकते हैं या कुछ मंदिर में जा सकते हैं या कुछ आसपास के ऐसे धार्मिक क्षेत्रों में विजिट कर सकते हैं जिसमें आपको अच्छी सुखद अनुभव लगेगा। परिवार के साथ आप अच्छा खासा दिन स्पेंड करेंगे। इसके अलावा आपका जो लाभ भी आपको देखने को मिलेगा। आप देखेंगे कि आपकी जो पिता के प्रति आपके रिलेशनशिप है वो भी काफ़ी अच्छे बने हुए हैं। आप उनके साथ अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे, उनका सपोर्ट आपको मिलेगा। थोड़ा अपनी वाणी पे कंट्रोल करके चलेंगे तो आपका जो परिवार के साथ आपके रिलेशनशिप अच्छे खासे रहने वाले हैं, वरना पूरा छुट्टी का दिन ऐसे ही वाद विवाद में निकल जाएगा, झगड़ों में निकल जाएगा, जो आपके लिए अच्छा नहीं है। पर्सनल रिलेशनशिप की बात करें तो उसमें थोड़ी नीरसता बनी हुई है, तो उस, हो सके तो उसको अवॉइड करने की कोशिश करें। अपने मन को मार के अपने पार्टनर के बारे में सोचेंगे तो आपको अच्छा लगेगा। आप उनके साथ टाइम स्पेंड करें, बाहर जाएँ, कुछ अच्छा शॉपिंग वगैरह करें तो उनको भी अच्छा लगेगा, आपका रिलेशनशिप आगे बढ़ेगा और उसमें जो परागणता आएगी और जो थोड़ी बहुत दूरियां या कुछ ऐसी नज़रअंदाज सॉरी आपकी जो गलतफहमी बनी हुई है उसमें भी कमी आपको देखने को मिलेगी। अब हम बात करेंगे वृषभ राशि वालों के लिए कि आज का दिन, रविवार का दिन आपका कैसे जाने वाला है। तो आज आपके मन में कुछ सुखद अनुभव बने रहेगा, कुछ ऐसे आपके मन में ख्याल आएंगे कि जिसकी वजह से आपको लगेगा कि आप अपना जो परिवार के साथ अच्छा दिन स्पेंड करें। कुछ ऐसे नई जगह पे जाने का आपका मन करेगा या आप शॉपिंग पे भी जा सकते हैं। इसके अलावा आपको जो आपके परिवार से पूरा सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा। हम बात करेंगे आपके जो स्वभाव के बारे में। थोड़ा आपको अपना जो है झगड़े से आपको दूर रहना चाहिए, क्योंकि मंगल आपके जो लगन में बैठ के आपको थोड़ा इंस्टिगेट या आपको उत्साह ज़रूर करेंगे, लेकिन आप उसे अवॉइड करें। इसके अलावा आप अपने जो पिता है, अपनी जो माता है, उनके साथ जो आपके रिलेशनशिप है थोड़े आपके वाद विवाद या तर्क वितर्क हो सकता है, उससे आपको बचना चाहिए। अब हम बात करेंगे मिथुन राशि वालों की। तो मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन सुखदपूर्वक रहने वाला है। आप कुछ अच्छा सोचने वाले हैं, अपना आप जो अपने परिवार के साथ अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे। कुछ ऐसी धार्मिक चीज़ें या कुछ ऐसी धार्मिक फिल्में देख सकते हैं या कुछ ऐसे धार्मिक सीरियल देख सकते हैं अपने परिवार के साथ, जो आपके आपके परिवार के बीच में एक अच्छा खासी बॉन्डिंग या अच्छा खासा एटमॉस्फेयर क्रिएट करने में आपकी मदद करेगा। इसके अलावा आपके जो थोड़ा बहुत आपकी सेहत की वजह से थोड़ा आपको थोड़ी परेशानी हो सकती है, तो उसको आपको थोड़ा सोचना चाहिए। आप अपने खान पान का विशेष ध्यान रखें। इसके अलावा जो है आपको थोड़ा फीवर की भी समस्या हो सकती है और या ऐसा हो सकता है कि आपके बोन्स रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम हो जाए, तो उसमें आपको ध्यान देने की थोड़ी ज़रूरत है। अब हम बात करेंगे कर्क राशि वालों के लिए आज का दिन कैसे जाने वाला है। तो आप थोड़ा खा, अच्छा खासा खर्चा करने वाले हैं, लेकिन उसमें भी आपको अच्छा फीलिंग आएगी। हो सकता है कि आप अपने परिवार के साथ कहीं बाहर जाएं, किसी पिकनिक में भी जा सकते हैं और आप उसमें काफ़ी खर्चा कर सकते हैं और आपको उसमें फिर भी मज़ा आएगा। इसके अलावा हम बात करेंगे कि आपके जो परिवार है उनके रिलेशनशिप है थोड़े आपको जो है नीरसता है उसको भी दूर करने में ये मदद करेगा।
आप अपने माँ बाप की जो है इज्जत करें, रिस्पेक्ट करें, तो आप देखेंगे आपका दिन काफ़ी अच्छा जा रहा है। उनसे वाद विवाद ना करें। इसके अलावा आप जो है अपनी सेहत के लिए जो ज़्यादा गंभीर हो रहे हैं, आपकी सेहत के लिए काफ़ी अच्छा दिन रहने वाला है। आपको जो है बहुत अच्छे खासा सपोर्ट करेंगे। इसके अलावा हम बात करें आपको थोड़ा जो फायरी जो प्लानट है, जैसे आप कुछ मसाले वाले चीज़ें हैं, इस चीज़ों खा के आपको थोड़ा आपका जो पेट है वो गड़बड़ हो सकती है, उससे आपको बचना चाहिए। अब हम बात करेंगे सिंह राशि वालों के लिए कि आज का दिन उनका कैसे जाने वाला है। तो सिंह राशि वालों के लिए अपने घर में थोड़ी आपके अहम की वजह से ऐसा कुछ हो सकता है कि जिसकी वजह से झगड़ा हो जाए और पूरा दिन आपका मूड ख़राब रहे, तो उससे आपको बचना चाहिए। खासकर अगर कुछ ऐसे लगे कि कुछ ऐसा झगड़ा हो रहा है तो तुरंत वहाँ से हट जाएं, नज़रअंदाज करें, उसको अवॉइड करें, तो ही आपका दिन अच्छा जा सकता है। इसके अलावा आपके लिए जो है आप जो भी आप अपना टाइम स्पेंडिंग है उसमें आपको लाभ भी मिलेगा। माता से आपको पूरा सपोर्ट मिलेगा। माता के मन में आप जो है आप धार्मिक विचार आपके बने रहेंगे। उसके अलावा आप चाहें तो उनको लेके मंदिर भी जा सकते हैं, तो उनको भी अच्छा लगेगा। परिवार से आपको सपोर्ट पूरा मिलेगा। अब हम बात करेंगे कन्या राशि वालों के लिए। तो कन्या राशि वालों की बात करें तो जो स्टूडेंट हैं, विद्यार्थी, उनको थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन उनको लगेगा कि हाँ आज का छुट्टी है तो उनको थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी उनको अपनी जो है पढ़ाई में निरंतर लगे रहना पड़ेगा। इसके अलावा आप हम बात करेंगे कि आपका जो है छोटी मोटी यात्राएं हो सकती हैं, जिसमें आपको थोड़ा आपकी अहम की वजह से थोड़ा आपको लगेगा कि आप गलत ही निकल आए हैं या कुछ ऐसी जगह निकल आए हैं जहां आपको नहीं आना चाहिए, तो ये आप सोच समझ के प्लानिंग करें तब उसके बाद निकलें, नहीं प्रॉपर प्लानिंग के बाद ही कहीं जाएँ बाहर। इसके अलावा आप देखेंगे कि आपके जो मन है वो आपके जो भावनाएं हैं वो काफ़ी धार्मिक है, काफ़ी अच्छा सुखद यानी पॉजिटिव आपके दिमाग में रहेगा, तो जिसकी वजह से पूरा दिन आप अच्छा फील करने वाले हैं। तो ये था कन्या राशि वालों के लिए। अब हम बात करेंगे तुला राशि वालों के लिए कि आज का दिन आपका कैसे जाने वाला है। तुला राशि वालों के लिए अपने पिता से काफ़ी अच्छी बनने वाली है, उनके साथ काफ़ी अच्छा टाइम स्पेंड करने वाले हैं, साथ ही अपनी माँ के साथ भी आप अच्छा दिन बिताने वाले हैं। आपका जो कुल मिला के है उनका सपोर्ट आपके लिए जो आज के दिन आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। आप उनके लिए कुछ अच्छा करें तो उनको भी अच्छा लगेगा। इसके अलावा आप चाहें तो उनको किसी धार्मिक स्थल पर ले जाएं तो जिससे आपका पूरा दिन अच्छा रहेगा। आपके जो पर्सनल रिलेशनशिप है उसके लिए भी आज का दिन काफ़ी अच्छा रहने वाला है। आपकी जो भी एक्सपेक्टेशन वो पूरी होगी। इसके अलावा आप देखेंगे कि आप कुछ छोटे मोटी यात्रा पे भी चले गए हैं और हम देखेंगे कि आपके जो जो आपके दुश्मन हैं उसमें भी उनके में भी आप देखेंगे कि आपको लगता है कि ये आपके दुश्मन है, लेकिन फिर भी आप देखेंगे कुछ नज़दीकियाँ आप एक दूसरे के प्रति देखने को मिलेगी, तो ये आपके लिए काफ़ी पॉजिटिव रहने वाला है। कुल मिला के पूरा दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आप अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे अपने परिवार, खासकर अपनी माता और पिता के साथ, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। प्रेम संबंध के लिए भी दिन कुछ खास ठीक ठाक रहने वाला है, कुछ खास नहीं रहने वाला है, कुछ उतार चढ़ाव आपको छोड़ के बाकी ये दिन ठीक ठाक रहेगा। अब हम बात करेंगे आपके वृश्चिक राशि वालों के लिए। तो वृश्चिक राशि वालों के लिए अपने पार्टनर के प्रति जो आपका गुस्सा बना हुआ है उसको थोड़ा कंट्रोल करके चलें। हो सके तो उनके लिए इमोशनली सोचें तो आपके लिए अच्छा रहेगा कोई निर्णय लेने का, बजाय इसके कि वाद विवाद को आगे बढ़ाना।
और आपके माता के प्रति जो आपकी उनकी सेहत के प्रति आपको थोड़ी चिंता रह सकती है, तो उनका विशेष ख्याल रखें। अपनी माता का जो है और ख़ासकर उनको ठंडे से या पानी से, जो ठंडा पानी उससे बचा के रखें। ठंड से जैसे ये मौसम चल रहा है उनसे उनकी जो है आप सेव करें, उनको उनकी रक्षा करें। इसके अलावा आपका जो खर्चा है थोड़ा अनावश्यक देखने को मिल सकता है। आप कुछ ऐसी जगह जा सकते हैं जिसमें आपको लगेगा कि बहुत नीरसता है और उसमें आपको कुछ लाभ नहीं मिल रहा, लेकिन आपको फिर भी जाना पड़ सकता है क्योंकि ये आपके संघर्ष का एक हिस्सा है। लेकिन फिर भी आपको देखे लगेगा कि जब पूरा दिन आपका बीतेगा तब आपको लगेगा कि हाँ कुछ अच्छा हुआ है। तो कुल मिला के देखें तो जो तुला राशि वृश्चिक राशि वालों के लिए दिन ठीक ठाक रहने वाला है, कुछ छोटे मोटे उतार चढ़ाव को छोड़कर। अब हम बात करेंगे धनु राशि वालों की। तो धनु राशि के लिए काफ़ी अच्छा दिन रहने वाला है। आप अपने परिवार के साथ, अपने खासकर जो पार्टनर है, आपकी जो पर्सनल रिलेशनशिप है, उनके लिए दिन काफ़ी अच्छा रहने वाला है। आप अपने पार्टनर के साथ अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे। इसके अलावा आप अपने जो पेरेंट्स हैं उनके साथ भी अपना दिन जो है अच्छा रहेगा, उनके साथ जो आपके रिलेशनशिप है अच्छे रहेंगे। आपका जो पूरा दिन का जो आपको लगेगा कि आपके जो संबंध है काफ़ी मधुर रहा है। इसके अलावा हम बात करेंगे कि थोड़ा खर्चा आप कर सकते हैं। खर्चे के लिए दिन थोड़ा आपके लिए थोड़ा नेगेटिव ही हो सकता है, आपको नकारात्मक आपको लगे कि आपको मानसिक चिंता मिल रही है, लेकिन सिर्फ ये थोड़ा अस्थायी रहेगा। लेकिन आपको इससे बचना होगा, सोच समझ के करेंगे तो आपको इससे लाभ भी होगा। अब बात करेंगे मकर राशि वालों के लिए। तो मकर राशि वालों के लिए दिन अच्छा रहने वाला है। आप कुछ छोटी मोटी यात्रा पे जा सकते हैं जिससे आपको लाभ मिलेगा। खासकर अपनी माता के प्रति आपके जो भी जो इमोशंस है काफ़ी उमड़ कर आने वाले हैं। अपनी माँ को कभी हो सकता है कि कुछ धार्मिक यात्रा पर ले जाए तो बहुत अच्छा रहेगा उनके लिए भी और आपके लिए भी, आप दोनों के लिए बहुत अच्छा दिन रहने वाला है। परिवार के साथ आपको सपोर्ट देखने को मिलेगा। पार्टनर के साथ भी आपको अच्छा खासा दिन देखने को मिलेगा। आपके जो पर्सनल रिलेशनशिप है उनके लिए भी आपके जो भी गलतफहमियाँ, आज का दिन बहुत अच्छा है, उसको दूर करने के लिए उनके साथ टाइम स्पेंड करें तो आपको अच्छा लगेगा। इसके अलावा घर में जो अशांति बनी हुई है, जो नीरसता बनी है, उससे भी अगर आप हटकर थोड़ा बाहर निकलने की कोशिश करें तो आपका दिन अच्छा जा सकता है। तो आप सकारात्मक सोचेंगे तो आपके लिए ही सही रहेगा। अब हम बात करेंगे कुंभ राशि की। तो कुंभ राशि वालों के लिए अगर हम देखें तो घर में जो थोड़े बहुत वाद विवाद बने हैं उससे हटकर अगर आप बाहर निकलेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि इसमें आपके अहम भी आने की संभावना है और अपने ईगो की वजह से आपके जो घर का माहौल थोड़ा अशांत रहने वाला है, तो उससे आपको बचना चाहिए। हो सके तो आप बाहर निकलें या इस चीज़ को अवॉइड करें। इसके अलावा हम बात करेंगे कि आपके जो पर्सनल रिलेशनशिप है, जो आपके प्रेम संबंध है, उसमें आपको जो है नई क्रिएटिविटी आपको देखने को मिलेगा। आप अपने जो प्रेमी है उनके साथ अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे। हो सकता है आप डेटिंग में जा सकते हैं। आपके जो परिवार हैं उनके प्रति भी आपके जो इमोशंस है काफ़ी उमड़ कर आने वाले हैं, तो आपको आपके परिवार का अच्छा खासा सपोर्ट देखने को मिलेगा। कुल मिला के ये दिन आपके लिए, आपके परिवार के लिए या अपने पर्सनल रिलेशनशिप के लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है। अब हम बात करेंगे मीन राशि वालों की। तो मीन राशि वाले कुछ धार्मिक रहने वाले हैं। आज वो पूरे दिन धर्म के बारे में सोचेंगे, कुछ एक धार्मिक चर्चा करेंगे। उनके जो आज जो उनका रुझान है स्पिरिचुअलिज्म स्पिरिचुअलिज्म की तरफ से या अध्यात्म की तरफ से काफ़ी बढ़ने वाला है। इसके अलावा आपके जो माता पिता हैं उनका भी आपको आपको सपोर्ट देखने को मिलेगा। आपके जो भी आप चाहें तो अपने छोटे मोटे उनको कहीं घुमाने ले जा सकते हैं, किसी धार्मिक स्थल पर ले जाएं तो उनको भी अच्छा लगेगा और उनका आशीर्वाद आपको मिलेगा, तो आपके लिए तो बहुत ही बढ़िया रहेगा। पर्सनल रिलेशनशिप के लिए भी ये बहुत अच्छा दिन रहने वाला है। आपके जो प्रेम संबंध हैं, हो सकता है कि आप उसमें आप थोड़ा गंभीरता से सोचें, आप उनके साथ अच्छा टाइम स्पेंड करें, आप एक दूसरे के प्रति कुछ पॉजिटिवली सोचने वाले हैं, तो ये आपके रिलेशनशिप के लिए उसके आगे के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है, काफ़ी पॉजिटिव रहने वाला है। तो दर्शकों, ये था आज का राशिफल आपकी राशियों के लिए। आप हमारे जो भी आपके जो क्वेश्चंस हैं, जो भी आपके जो सुझाव है या प्रश्न है, आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें। इसके अलावा आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। हरे कृष्ण।